बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें अम्बेट काट पीपल्स वोईस और पेल आइकन दबाए अग्षाण पीपल्सक्राइब के लिए तो अग्षाण फाली आइकन दबाए खबाए आए लिए भी विए आप आप बाए आप बाए लाइब लोग ओंदे फिए इस पर जरूर हम लोगो को तुरूर आप तो तुरूर दो आप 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 तो मानेवर अट्वेस्ता लॉ हम लोगों को थोड़े से समीक्षा करने की जरूरत है बेरोजगारी 45 साल की अपने सबसे बड़ी चरम सीमा पे थी किसानों की आए 40 सालों में सबसे कम वृद्धी हो पाई थी और मार्च 2020 में खपत में 10 सालों में सबसे कम वृद्धी पाई गई थी और इसका प्रमुक कारण था कि तेजी से महंगाई बढ़ रही थी और उसी तेजी से लोगों की आमदनी नहीं बढ़ पा रही थी पिछले छे सालों में नोडबंदी जीएस्टी का खराब क्रियानवन और अस्थे नीतियों की बजए से अर्थ विवस्ता की स्थिती बहुत से बत्तर होती चली गई के चुड़ पा प्कॉड़ा खराव सित गैस का रावज रपिज रप्लेशने था खराव इदेड प्रवे अजू इन परशफ ये के पॉड़ रही में इन बढ़ प्रव ये ये अजन ऑ्रवी से लिए 10 जीएस्टी बढ़ पर इंधर इन प्रशफित लिए 20 देज करिए से Demand of Grants for Labor and Employment Ministry, इसमें मानेवर 4,374 करोड रुपया प्रधानमंत्री गरीब आवास, गरीब योजना के लिए, कल्यान योजना के लिए आवंटित किया गया है। सरकार की धमाकेदार हेडलाइन्स में आता है कि 42 करोड लोगों को अब तक मदद की गई है। लेकिन इस दावे को गहराई से जाचने की जरूरत है मानेवर, 2 करोड 81 लाख व्रिद्धा, विद्वा और दिगवान गरीबों को मातर 1000 रुपया दिया जाता है। क्या सरकार ये समस्ती है कि 1000 रुपय के अंदर लॉकडाउन में ये लोग गुजारा कर पाएंगे, 20.3 करोड लोगों को जंधन खाते में प्रतिमा 500 रुपया दिया जाता है। क्या सरकार ये समस्ती है जो ये 500 रुपया एक दिन का मतलब की 16 रुपया 66 पैसा। क्या सरकार ये समस्ती है कि 16 रुपया 66 पैसे में ये जंदन योजनाए कि हमारी महिला है अपना जीवन यापन कर पाएंगी। मानिवर 2 करोड चाचचच लाग प्रवासी मजदूरों को 5 किलो आनाज प्रति महिने 2 महिने के लिए दिया गया। लेकिन मई के अपने आत्मिर्बर पैकेज में मानिवित्मंत्री जी ने ये घोषणा की थी कि इस पैकेज से 8 करोर लोगों को फाइदा होगा। जिस हिसाब से अभी सरफ और सरफ एक तिहाई लोगों को फाइदा हुआ है। बाकी दो तिहाई लोग अभी भी जो है इस नीती का फाइदा उठाने के लिए ललाहित हैं। इसके साथ साथ मैं यहाँ जरूर कहना चाहूंगा कि इसी लेबर और एंप्लॉइमेंट बज़र में हमारे यहां के बुनकरों और खास तोर से पुर्माचल और अमबेटकर नगर के बुनकरों के लिए कोई प्रावधान नहीं किया गया है। और आज उंकी स्थिती बच से बत्तर हो रही है और यहां तक की बिजली विभाग के लोग आए दिन उंके साथ जबरदस्ती करने का काम कर रहे हैं। Under supplementary demands of grant for ministry of statistics, ministry of statistics has been granted 30.4 crores for the new scheme national program for improving quality of statistics. I would like to ask the government to clarify, will we now see the real data on unemployment, GDP, farmer suicide and will we finally get a database on migrant workers. Over the last six years, the central government has worked to weaken the financial autonomy of the states and this crisis has culminated during the pandemic when the GST compensation due to the states stands at one point. Sir, I am about to conclude. I have seven minutes on GST compensation of the states. I am not going to get into too much detail because I have very little time. But as it stands today, the roughly 2.35 lakh crores is still falling short and the finance minister really needs to look into this. I have two more points on demands of grants and I will make that and I will conclude. Ministry of Railways, in the supplementary of Ministry of Railways, 620 crores has been granted in COVID emergency response and health systems. It is appalling to see that the Railway Ministry has recently accepted that 97 people have died while travelling on Shrammik trains till 9-9, 2020. In May's newspaper documented, four-year-old died on a train from Delhi due to heat. Sir, I am about to conclude and after all this starvation and suffering migrant workers were charged ticket fares. Finally, and one more thing, in Ambedkar Nagar, because of COVID, two trains have been suspended of which I want to speak later on because there is less time. But I will conclude now that I am about to conclude that I am about to conclude that the amount of money will be provided in the supplementary grants. में, उस धन, मेरी उम्मीद है कि उस धन के वो धन गरीबों के हातों में जाएगा, ताकि, ताकि, Sir, I am about to conclude, ताकि वो जो है उसका फाइदा कर पाएँ. यह सचाई यह है कि सारी की सारी सरकारी नौक्रिया कॉंट्रैक्ट यानि की संविदा पर दे दी जा रही है, हाल में ही यूपी सरकार ने प्रस्ताव किया है कि सरकारी नौक्रियों पर पांच साल की संविदा पर काम करना अनिवार होगा, जो की नौजवानों के साथ विश अभी भी खासका रंबेटकर नगर उत्रप्रदेश के युवा अभी भी आशा और प्रतीक्षा में बैटे हैं कि हर हर नौकरी घर घर पैसा आने का काम होगा लेकिन मानवार यह बिल्कुल नहीं हो पर है अबार तो कंक्लूड जिस वन लास्स दिस निवेदन है कि अच्ट ऑफ गॉज ने एक बहुत ही अच्छा मौका मानिया वित्मंत्री को दिया है कि वह नए सिरे से अपना अर्थ विवस्ता को सुधान्य में आरम करें सा आम किंक्लूडिंग मेरा आधनिया वित्मंत्री से नि मेरा मित्र मंत्री से यही निवेदन है कि सभी राज सरकारों और अर्थ शास्तियों को निश्पक्ष रूप से साथ लेकर एक मजबूत अर्थ विवस्ता को गढ़ने का काम करें जिससे सिक्षा चिकित्सा और नौकरी हर भारतियों को समान रूप से मिले बहुत-बहुत ध स्पुति स्था आमर्बू。